नमस्कार दोस्तों, preptech Academy में आप सभी का स्वागत है। तो Global Edge की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और जो लोग 2019, 20 और 21 में पास आउट होने वाले हैं वो लोग ही सिर्फ इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो पोस्ट है वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए पोस्ट है। तो और भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना और कोई भी पार्ट यहाँ पे स्किप मत करना, नहीं तो आपको प्रॉब्लम होगी इस फॉर्म को भरने में। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लग जाए तो भाई लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर।
तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा पेज आपके सामने खुल के आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है Global Edge a part of Capgemini. तो जो Global Edge है ये एक पार्ट है कैप्चामिनी का। इसका मतलब है कि कैप्चामिनी ही ये रिक्रूटमेंट करा रही है। फिर आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो देखेंगे कि ये लोग जो रिक्वायरमेंट में मांगे हैं उसमें है गुड एटीट्यूड होना चाहिए और एनालिटिकल स्किल आपकी अच्छी होनी चाहिए और आपको नॉलेज होनी चाहिए, ऑटोमेशन, सिलेनियम और नेटवर्किंग के कॉन्सेप्ट आपके अच्छे होने चाहिए। फिर आपकी कम्युनिकेशन स्किल जो है वर्बल और रिटन की वो भी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। फिर यहाँ पर सैलरी की बात करें तो ये लोग CTC 3.8 lakh per annum की आपको सैलरी प्रोवाइड करेंगे, जिसमें 6 मंथ तक आपकी ट्रेनिंग पीरियड होगा और ट्रेनिंग पीरियड में आपको 12,000 पर मंथ ये लोग पे करेंगे। फिर सर्टिफिकेशन की बात कर ले तो आपके पास में मैनुअल और ऑटोमेशन टेस्टिंग सर्टिफिकेशन होना चाहिए, नहीं तो फिर आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे इस जॉब के लिए। और सर्विस एग्रीमेंट भी है यहाँ पे, तो जब भी आप जॉब के लिए जाएंगे तो आपको 24 महीने का यहाँ पे सर्विस एग्रीमेंट साइन करना रहेगा, तभी आप जॉब को कंटिन्यू कर पाएंगे। फिर यहाँ पे लोकेशन की बात करें यहाँ पे तो जो लोकेशन है वो बैंगलोर रहेगा और ये अभी तो कोविड की वजह से ये वर्क फ्रॉम होम है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। फिर यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपने बीटेक किया होना चाहिए और 2019, 2020 और 2021 के पास आउट हैं तभी आप इस जॉब के लिए एलिजिबल हैं। फिर इंजीनियरिंग ब्रांचेज जो एलिजिबल होंगी वो होंगी EC, ESE और CSE और IT। तो ये चार ब्रांचेस है जो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। फिर परसेंटेज की बात करें तो 10th, 12th और इंजीनियरिंग में आपके 65% होने ही चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। फिर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो आपका पहला होगा एक ऑनलाइन टेस्ट जिसमें एप्टीट्यूड और रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे। फिर दूसरा होगा ऑनलाइन टेस्ट जिसमें ऑटोमेशन के जो स्किल सेट होंगे वो आपके चेक किए जाएंगे। फिर तीसरा टेक्निकल इंटरव्यू, फिर चौथा जो राउंड होगा वो HR round होगा। जब सारे राउंड क्लियर हो जाएंगे तो आप यहाँ पे सिलेक्ट होंगे। फिर इम्पोर्टेंट गाइडलाइंस में जो देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ऑनलाइन की जो टेस्ट और जो टाइम होगा वो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा आपके ईमेल पे या आपको मैसेज पे, तो आपको पता चल जाएगा कि कब टेस्ट देना है। फिर नीचे आएंगे यहाँ पे तो एक फॉर्म दिया गया है, तो इस सबसे पहले आप यहाँ पे क्या करेंगे, ईमेल डालेंगे और फिर वेरीफाई ईमेल पे जाएंगे। तो वेरिफिकेशन के लिए जाएगा ईमेल, तो आपके ईमेल पर आप एक लिंक आएगा उस पर आके क्लिक करके आप वेरीफाई कर सकते हैं। जैसे आप वेरीफाई कर लेंगे तो ये नीचे जो है आप इस फॉर्म को फिर फिल करेंगे कि full name, contact number, current location, आप अपना इंस्टीट्यूट जहाँ से पास आउट हैं या पास होने वाले हैं, फिर ग्रेजुएशन की डिग्री जो है तो यहाँ पे BE BTech वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, तो पहले से फिर ग्रेजुएशन ईयर आप फिल करेंगे, फिर ब्रांच, फिर परसेंटेज जो है, फिर 12th के परसेंटेज, 10th के परसेंटेज, और are you satisfied in manual automation testing, तो आपको यस लिखना होगा। If selected are you available to join immediately, तो आप यहाँ पे यस कर देंगे। फिर यहाँ पे लिखा होगा if selected are you ready to reallocate to Bangalore once pandemic situation is, तो यहाँ पर भी आप यस कर देंगे। और यहाँ से चेक बॉक्स दिया गया है, इसको क्लिक करके फिर सबमिट कर देंगे। जैसे सबमिट करेंगे रिस्पॉन्स उनके पास में चला जाएगा और फिर वो आपके एप्लीकेशन को रिव्यू करेंगे और जैसा होगा वो आपको कांटेक्ट करेंगे। ठीक है, तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। ऐसी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको हम यहाँ से देते रहेंगे। तब तक के लिए आप जय हिंद जय भारत।